कच्चे तेल की बात हम कर रहे थे शो की शुरुआत में और अनिल जी कह भी रहे थे कि जो इस बार वजह है गिरावट की वो थोड़ी इकोनॉमी को लेकर चिंताजनक हो सकती है। तो क्या एग्जैक्टली व्यू आया है, क्यों इतनी बड़ी गिरावट आ रही है और आगे का आउटलुक क्या बन रहा है कच्चे तेल पर, एक बार नेहा से इस पर डिटेल्स ले लेते हैं। नेहा बताइए।
दीप, अभी कुछ समय पहले इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का फोकास्ट निकल कर आया, मंथली फोकास्ट है। ये इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि ये ओपेक के ही फोकास्ट को रीइटरेट कर रहा है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने लगातार तीसरे महीने इस साल और अगले साल के लिए जो तेल का डिमांड ग्रोथ का अनुमान है वो घटाया है। ओपेक की ही तरह इन्होंने भी अपने अनुमान को लगातार ये तीन महीनों से घटाते आ रहे हैं। और एक इंटरेस्टिंग फैक्टर है जो दोनों रिपोर्ट्स में देखने को मिली, और वो ये कि वो चीन की डिमांड यहां पर घटते हुए देख रहे हैं, जिसका एक बड़ा इंपैक्ट दिख रहा है। ओपेक की अगर बात करें, उन्होंने अपना जो चीन की तेल डिमांड का फोकास्ट है सत्तर हजार बैरल से घटाया है और कुछ सिमिलर ही कट हमने देखा, इनफैक्ट इससे ज्यादा ही कट इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की रिपोर्ट में निकल कर आ रहा है। इनफैक्ट आईईए तो ये भी कह रहा है कि वो अगले साल एक बड़ा सरप्लस देख रहे हैं क्योंकि यूएस, कनाडा और बहुत सारे ओईसीडी नेशंस हैं, इनकी तरफ से उत्पादन बढ़ता दिखाई देगा। तो ये फैक्टर है जिस वजह से हम देख रहे हैं प्रेशर है। इससे पहले यानी कि इस महीने की शुरुआत में ही यूएस एनर्जी विभाग की भी रिपोर्ट आई थी, उन्होंने भी काफी समय के बाद अपना जो डिमांड ग्रोथ फोकास्ट है अमेरिका और पूरी दुनिया के लिए वो घटाया। ये फर्स्ट टाइम उन्होंने घटाया और ब्रेंट पर उन्होंने अपना आउटलुक भी घटाया। तो ये जो तीन बड़ी एजेंसीज की तरफ से रिपोर्ट आ रही है, इसने प्रेशर बनाने का काम किया क्योंकि इंडिकेट कर रहा है कि डिमांड यहां सुस्त होती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा कल चीन का ट्रेड डेटा आया, ये भी सुस्ती भरा था। कच्चे तेल का जो इंपोर्ट है चीन में वो पांचवें महीने गिरा है। रिफाइनिंग मार्जिन्स यहां पर काफी कमजोर होते हुए दिखाई दिए हैं। चीन का स्टिमुलस पैकेज हमने देख ही लिया, किसी तरह का कोई ऐलान की कोई डिटेल नहीं, कितना साइज होगा, किस तरह से इसको लागू किया जाएगा, कोई अतिरिक्त ऐलान हुआ नहीं। प्लस हमने देखा कि जो एक डर था कि कहीं ईरान की ऑयल या न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर इसराइल का हमला होगा, उन्होंने क्लैरिटी दी हम हमला करेंगे लेकिन इनकी ऑयल फैसिलिटीज को दिक्कत नहीं होगी और लीबिया में उत्पादन भी अब नॉर्मलाइज हो गया है। लेकिन बड़ा फैक्टर यही है कि डिमांड को लेकर चिंताएं एक बार फिर से उभर रही हैं और चीन में हर पैकेज, हर स्टिमुलस के बाद भी किसी तरह का सपोर्ट नहीं मिल रहा है। सिटी वो अपनी जो अनुमान है, बेसलाइन अनुमान उन्होंने बरकरार रखा है, ब्रेंट पे चौहत्तर डॉलर आखिरी क्वार्टर के लिए और अगले क्वार्टर के लिए यानी कि नए साल के फर्स्ट क्वार्टर के लिए पैंसठ डॉलर। लेकिन उन्होंने कहा है कि मिडिल ईस्ट तनाव में कुछ भी ऊंच नीच होती है तो वहां पे आप 100 प्लस का लेवल एक बार देख सकते हैं if that happens. UBS पिछहत्तर डॉलर का औसत देख रहे हैं इस आखिर के क्वार्टर में। मैक्वेरी अपना अनुमान दो डॉलर से घटा चुके हैं। मॉर्गन स्टैनली पहले ही पांच डॉलर का कट यहां पर ले चुका है इस साल के आखिरी क्वार्टर के लिए और गोल्डमैन सैक्स ये भी सतहत्तर डॉलर के आसपास एक एवरेज बन, बनता देख रहे हैं। मतलब इतनी मिडिल ईस्ट टेंशन रही, इतनी बमबारी रही, लेकिन फिर से जो डिमांड को लेकर चिंता है वो हावी हो रही है।
डिमांड की चिंता एक।